कल जो है 7 to 10 की जगह सुबह क्लास कल नहीं लूंगा, तो कल 7 to 10 की जगह कल क्लास है 2 to 5 doubt class evening में, वो ग्रुप में लिखूंगा मैं अभी। सो 2 to 5 evening में डाउट क्लास है कल, और परसों मंडे है तो परसों रेगुलर शेड्यूल है, तो रेगुलर शेड्यूल में मंडे को मैथ्स पोर्शन है, तो मैथ्स पोर्शन वो तुम्हारा जो 9 to 11 है उसमें हम लोग जब तक तुम पूरा निपटा लो इंटीग्रल, तो जैसे JAM MA कर लिया बहुत अच्छा, JAM MS का भी, GATE ST का भी, नॉन PYQ और भी थे ना एक दो, सो सारा निपटा लो। मतलब तुम सीक्वेंस सीरीज और अभी क्या करा दिया मैंने, सीक्वेंस सीरीज मैथ्स पोर्शन में, डिफरेंशियल कैलकुलस, इंटीग्रल कैलकुलस, इन तीनों टॉपिक में आपके पास 5-5 असाइनमेंट होंगे अप्रॉक्स। तो आप 15 के 15 असाइनमेंट मंडे तक फिनिश करो, मतलब जो भी असाइनमेंट दे रखे मैंने एटलीस्ट PYQs, jam है ना, MA, jam MS और GATE ST, तो 3-3 तो PYQ के ही होंगे, फिर कैलकुलस का अलग से बना रखा है कुछ, तो एटलीस्ट ये तीनों टॉपिक पे आप कंप्लीट करो। डाउट एक जगह लिख लो चाहो तो, या स्क्रीनशॉट लेके अपने व्हाट्सएप पे भेज लो एक जगह। फिर जब डाउट क्लास हो, कल 2 से 5 है, मंडे को 9 से 11 होगा, डाउट क्लास ही होगा मंडे को, तो इसमें आप भेजो, फिर उसको डिस्कस करते हैं।
ओके।
चलिए, तो हम लोग लास्ट क्लास में थोड़ा एंड में है ना, जल्दीबाजी में बहुत सारी चीजें कर लिए थे, तो उसको रिपीट करेंगे, है ना। जो कंडीशनल एक्सपेक्टेशंस और ये सब हमने जल्दीबाजी में कर दिया था, सो अभी उसको रिपीट करेंगे, फिर आगे उस पर क्वेश्चंस बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि बहुत ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये डबल एक्सपेक्टेशन वाला जो चीजें है ना, ये सब बहुत सारे क्वेश्चन हर साल एक दो क्वेश्चन आता ही है, ई ऑफ है ना, वाई गिवन एक्स वाले पे हर साल आता है, तो उसको भी रिपीट करेंगे आज, जो लास्ट क्लास में एंड में जल्दीबाजी में किया था, सो उसको रिपीट करते हैं। तो पहले तो उससे पहले मैं डिसाइड करूंगा कंडीशनल CDF से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। सो हम लोग कंडीशनल PMF किए थे, कंडीशनल PDF किए थे, और कल वो फिर मीन आ गया था बीच में, तो मीन करने लगे थे, वो रिपीट करेंगे, मतलब कल का मतलब पिछला क्लास जो ये हुआ था। अभी कंडीशनल CDF से स्टार्ट करते हैं। तो है ना, पहले हमने ज्वाइंट देखा था, joint PMF, joint PDF, joint CDF, joint MGF, marginal PDF, marginal PMF, marginal CDF, marginal MGF। अभी हम देख रहे हैं, तो हमने फिर किया था कंडीशनल PDF, PMF, CDF और MGF भी डिस्कस कर सकते हैं। तो कंडीशनल डिस्कस कर रहे हैं, कंडीशनल PDF, conditional PMF, ये लास्ट क्लास में किया था। उसके बाद अभी कंडीशनल CDF यहाँ से कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। फिर कंडीशनल एक्सपेक्टेशन दोबारा करेंगे, तो क्योंकि वो बहुत जल्दीबाजी में ऐसे क्वेश्चंस के थ्रू देखे थे, तो <clears throat> चलो। सो जैसे अगर मैं कंटिन्यू करूँ यहाँ से, कैसे डिफाइन करो कोई बताओ। सो मान लो ऐसा है, let x y be a random vector, ठीक, Then conditional CDF x given y is क्या होगा? सो डेफिनेशन तो मतलब नोटेशन तो ये हो जाएगा, मान लो y is equal to small y let's say, so ये हो गया। So how do you define, कैसे डिफाइन करोगे इसको?
सर पीडीएफ को dx के टर्म्स में डी राइट
हाँ, तो सिंपल एक तरीका ये है कि देखो आपको वन वेरिएबल का जो आपके पास क्या होता है, वन वेरिएबल का जो सीडीएफ जैसे डिफाइन, मतलब इसको आप इससे रिलेट करो, जब भी आपको दिक्कत हो आप इससे रिलेट करो कि आप एफ एक्स ऑफ एक्स कैसे लिखते थे।
conditional PDF
सो इसका मतलब था ये less than equal to x और इसका मतलब था ये, तो सेम चीज यहाँ होगी। तो इसका मतलब हो गया प्रोबेबिलिटी, क्या लिखूंगा,
X less than equal to x given y.
Yes सीधा, नो प्रॉब्लम। सो एक्स, लेकिन यहाँ थोड़ा सा दिक्कत ये हो सकता है, अगर आप ए इंटरसेक्शन बी लगाओगे तो आपको लगेगा अच्छा डिनोमिनेटर तो जीरो हो जाएगा, ऐसा लगेगा ना। अगर तुम खोलो इसको ए इंटरसेक्शन बी पे तो आपको ऐसा फील होगा अच्छा डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा। तो इसलिए देखोगे बुक में जब डिफाइन करता है तो वो इसको थोड़ा करेक्ट कर हैं,
continuity लगा के रखा है, continuity minus epsilon plus epsilon.
हाँ, तो वो कंटिन्यूटी करेक्शन कर रखा है। आप देखोगे तो यहाँ पे इन्होंने ऐसा नहीं लिखा, उसको इन्होंने लिखा होगा probability x less than equal to x, y जो है capital Y belongs to y minus epsilon to y plus epsilon. So ये कंटिन्यूटी करेक्शन कर रखा है क्योंकि पॉइंट पे कॉन्टिन्यूअस में जीरो हो जाएगा, तो अगर कॉन्टिन्यूअस है तो इस तरीके से लिख रखा होगा कॉन्टिन्यूअस। डिस्क्रीट में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आप probability of A given B है ना, एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हो गया, तो A intersection B upon PB, PB जो है ये इसकी प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाएगी अगर एक कॉन्टिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होगा तो, और डिनोमिनेटर जीरो तो not define हो जाएगा। तो उससे बचने के लिए डेफिनेशन में थोड़ा सा इन्होंने मॉडिफिकेशन किया। मीनिंग हालांकि वही है, अगर आप फाइंड करोगे तो वही चीज है कि माइनस इंफिनिटी से x, f of x given y, x given y d x, तो डी एक्स लिखने के बजाय यहाँ टी लिख लो, तो f of t given y d t, इस तरीके से। सो जैसे आप वो डिफाइन करो डिफरेंस क्या आ रहा है, यहाँ पे कंडीशनल पीडीएफ आ गया जस्ट। तो ये आपका है डेफिनेशन कंडीशनल सीडीएफ का, है ना। So this is definition of conditional CDF.
तो ये तो कॉन्टिन्यूअस के लिए हो गया, अगर डिस्क्रीट होगा तो समेशन लगेगा, है ना। तो ये कॉन्टिन्यूअस के लिए लिख दिया, अगर डिस्क्रीट होगा इस पे आप समेशन लगा सकते हो, ये चीज़ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो एक क्वेश्चन करके देखो, जैसे आसान से अगर Conditional CDF निकालो। अच्छा, जो कल एक क्वेश्चन कर रहे थे उसमें वो Conditional CDF ही तो था। जैसे मैं अगर पूछूं आपसे, लास्ट क्लास में कुछ क्वेश्चंस किया था हमने, जैसे ये देखो, जैसे आपसे पूछा जाए एक क्वेश्चन लिखो, सो आपके पास ज्वाइंट पीडीएफ दे रखा है 2 जब 0 less than x less than y less than 1 otherwise, यही क्वेश्चन था ना, देख लीजिए। सो इस क्वेश्चन में ठीक है, अब इसमें अगर आपसे पूछा जाए कि find CDF of x at 1/3 given y is equal to 2/3, क्या होगा? या मैं थोड़ा ऐसा लिख दूं, सो गिवन 2/3 इतना ना लिख के, सो यहाँ होगा x given y बराबर 2/3, इसका ये मतलब है। क्वेश्चन क्लियर है? जरा ट्राई करके बताओ आंसर मुझे, डेफिनेशन लगा के देखो कैसे करोगे। तो ये है conditional CDF of x given y is equal to 2/3 at 1/3। तो आपको वैल्यू भी दे रखा है कि x की वैल्यू 1/3 है, ये जरा कैलकुलेट करो पहले।
और इन जनरल अगर इसमें आपसे पूछ ले कि what is the conditional CDF of x given y, ये क्या निकाल पाएंगे
सर उस डेफिनेशन में टी गिवन वाई का मतलब क्या होता है? मतलब फंक्शन में जो है
इसमें?
इसमें लास्ट लाइन में जो डेफिनेशन है, इसका मतलब क्या है? मतलब फंक्शन में टी गिवन।
हाँ, तो तुम्हें दिखाया था ना, इसको कंडीशनल पीडीएफ बोलते थे। सो इसका मतलब ये है joint upon marginal of y, इसका ये मतलब है। Conditional probability of A given B क्या होता है, probability of A intersection B upon probability of B। तो वैसे तुम याद रख सकते हो। तो ऊपर ज्वाइंट पीडीएफ अपॉन वाई का मार्जिनल पीडीएफ, तो ये मीनिंग है। ठीक है, देखो अब ट्राई करो, बताओ। तो एक तो ये पर्टिकुलर पूछ लिया, अगर जनरल निकालना चाहे क्या हम निकाल पाएंगे, क्वेश्चन ये है।
सर एक बार ये फॉर्मूला दिखाना दोबारा से।
Sir जो ये y equal to 2/3 है तो वो नीचे उसके लिमिट 0 to 2/3, 2/3 to 1 लेंगे क्या?
हाँ, आपको देखना पड़ेगा क्या है सपोर्ट उसके हिसाब से। हाँ
1/2 आएगा क्या?
पता नहीं, चेक करते हैं। तो 1/2 आ रहा है। हाँ भाई साहिल देखो डेफिनेशन तुम्हें चाहिए, ये है डेफिनेशन।
सर अच्छा, बेसिकली x के रिस्पेक्ट में सर डिफरेंस वो इंटीग्रेट।
हाँ ये गिवन वाई का बहुत ज्यादा रोल बस इतना ही है कि इस कंडीशन में काम हो रहा है random variable x ही। जब भी कंडीशनल पीडीएफ की बात कर रहे हो या कंडीशनल सीडीएफ की, तो mainly first random variable important है under given condition of second. Actually
Sir 3/2 x आ रहा है।
3/2 x आ रहा है, लेकिन यहाँ पे x क्यों आएगा इसके टर्म में बताओ।
सर इंटीग्रेट किया फिर।
हाँ तो 3 से 3 कट गया ना सर, 1/2 ही आ जाएगा।
अच्छा 1/2 आ जाएगा, ओके।
अच्छा आंसर सही है, 1/2 ही है, ठीक है ना,
हाँ सर, 1/2 ही।
ठीक है ना। और दूसरा पार्ट इसी में अगर मैं सॉल्व करता हूं इसको, दूसरा आप ट्राई करो, y given x is equal to 1/2, so y की वैल्यू है 1/2 गिवन 1/2। सिमिलरली अगर मैं यहाँ फाइंड करना चाहूँ CDF of y given x, ये निकाल पाए आराम से, तो फाइंड करो, एक मिनट में आता हूँ। सो इसको ट्राई करो जरा,
सर 1 आ रहा है।
1/4 हो रहा है सर।
एक मिनट एक मिनट, ओके हाँ कितना हो रहा है दोबारा बताओ।
वन वन आएगा सर।
नहीं सर, 1 आ रहा है, 1 आ रहा है।
हाँ, वन ही।
तो इसका 1 आ रहा है,
Yes sir. Sir इसका कल ही तो निकाला था, 1 ओवर 1 माइनस एक्स था ना फंक्शन, तो 1 ओवर 1 माइनस हाफ पे तो 2 हो गया, फिर 0 से हाफ में इंटीग्रेट कर रहे हैं।
ओके चलो ट्राई करते हैं। तो बाई डेफिनेशन अगर तुम देखो तो क्या हमने फाइंड तो किया ही था, इसमें बाद में y को हाफ रखना है ना। तो यहाँ पे क्या होगा इंटीग्रेशन, अगर तुम ऐसे सोचो, सो y तुम्हें दे रखा है f of x given y is equal to 2/3, इस तरीके से x given 2/3 dx। अब y तुम्हें 2/3 गिवन है तो x की वैल्यू क्या होगी, 0 से 2/3। ओके सो लेकिन यहाँ पे फिक्स है ना, तुम्हारा x कहाँ से स्टार्ट हो रहा है,
0 से।
हाँ, और x को 1/3 रख दिया है। तो पहले तुम या तो वो जनरल निकाल लो, बाद में पुट कर लेना, ये भी काम कर सकते हो, है ना।
हाँ, वो जनरल निकाल के।
बाद में पुट करना ऐसे डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि x less than equal to 1/3 और y बराबर 2/3, सो 1/3 2/3, तो x की वैल्यू है ना तुम्हारा जो दे रखा है इन्होंने 1/3 दे दिया है, तो 0 से 1/3 इंटरसेक्शन 2/3, 0 से 1/3 में ही हो जाएगा, ऐसा होगा, चेक करो, क्योंकि y 2/3 है ना, तो वैसे 0 से 2/3 हो सकता था, लेकिन इसने x fix कर रखा है, सो 1/3 है, तो x के टर्म में निकाल लो, बाद में पुट कर लेना, वो भी कर सकते हो, नहीं तो इससे भी आ जाएगा। और यहाँ क्या हो जाएगा, सो तुम्हारा पूछ रहा है ज्वाइंट क्या आ जाएगा, बाद में पुट करना y की वैल्यू से देख लो, या सिंपली कंडीशनल हमने फाइंड किया था ना कल, सो कंडीशनल क्या आया था,
1 by 1।
x है ना, f of x given y, so ये हमने कल फाइंड किया था f of x y upon f y of y, और ये था 2, और ये I think 2y आया था, सो ये 1 बाई वाई आ गया था, और जब x की वैल्यू 0 से y में थी। तो यहाँ तुम पुट करोगे तो पीडीएफ जो तुम्हारा कंडीशनल पीडीएफ है 1 बाई वाई था, तो y को पुट कर लो तो 1 बाई 2 बाई 3 मतलब 3/2, ये आ जाएगी dx, और x की वैल्यू तुम्हें दे रखा है 0 से 1/3 लेस देन इक्वल टू 1/3, और तुम्हारा यहाँ सपोर्ट है 0 से 2/3, मतलब ये जो कंडीशनल पीडीएफ है ना, यहाँ अगर तुम ये बात करो f of x given y बराबर 2/3, तो ये तो आपको पता ही है, so this quantity is 3/2 when x between 0 to 2/3। Okay, so ये पीडीएफ है ना इस तरह से है, और x 0 से 2/3 में है, और यहाँ x आपको क्या दे रखा है 1/3, तो ये सपोर्ट यही तक जाएगा, तो 0 से 1/3 में इंटीग्रेट कर लो, ऐसे यहाँ पे आप जनरल CDF भी निकाल सकते थे, आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो जो आप लोग बता रहे थे I think. सो ये क्या होगा, 3/2 इंटीग्रेट हो जाएगा 0 से x में, यही ना आप कह रहे हैं, क्योंकि तो यहाँ पे ये जो आंसर आएगा आपके पास, this is जो लोग बता रहे थे 3/2 x, कब, जब आपके पास x की वैल्यू 0 से 2/3 में है। अगर इसको मैं ठीक से लिखूं स्टैंडर्ड वे में, जैसे CDF को आप लोग लिखते हैं, तो इस CDF को हम कैसे लिख सकते हैं? अगर इस CDF को मैं स्टैंडर्ड वे में लिखूं तो ये आपका आ जाएगा 0 अगर x less than 0 है, है ना, फिर 3/2x जब x की वैल्यू 0 से 2/3 में है, और 1 अगर x 2/3 से ज़्यादा है, यही ना। तो ये आ जाएगा, देखिए चेक कर लीजिए। सो हमने या तो इसको यूज करो डायरेक्टली आंसर आ जाएगा, अगर आप इसको यूज करना चाहो तो डायरेक्टली दिख जाएगा कि x को मैंने क्या दिया हुआ है। तो एक तो मैं इससे कर रहा था, ये भी ओके है, यहाँ से सॉल्व करोगे तो वही आंसर आ जाएगा 3/2 इंटू 1/3, तो 1/2। और यहाँ से अगर डायरेक्ट निकालना चाहो तो भी आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या देखना है कि CDF of x at y बराबर 2/3 और x की वैल्यू मैंने दे दिया 1/3। तो अब देखना है 1/3 किस इंटरवल में है। अगर लेस देन 0 देता मैं तो वहां पे आंसर आपका 0 होता, 0 और 2/3 के बीच में है तो ये आंसर होगा, 2/3 से ज़्यादा है तो 1 हो जाता। सो मैंने 1/3 पे दिया है तो 1/3 आपके x की वैल्यू यहाँ पे है ना। सो ये आंसर आ गया 3/2 इंटू 1/3, फिर भी 1/2। सो किसी भी वे में सॉल्व कर सकते हो। अब देख लो, अगर डाउट है इसमें तो पूछो किसी को। हम क्या फाइंड कर रहे थे, conditional CDF at 1/3, in general ये फाइंड कर लिया, conditional CDF of x at y बराबर 2/3। तो ये आपके पास है 0 3/2 x 1, इस तरीके से आएगा, ठीक है। दूसरा बताओ, दूसरा आ गया, दूसरा क्या लिखा था मैंने,
सर राइट वाला पार्ट एक बार जूम करेंगे।
हाँ सो ये वाला देखो,
ठीक है सर।
आपको खुद क्वेश्चन करके देखना होगा ताकि आपको समझ आएगा कितना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। दूसरा मैंने पूछा था कि ये तो f of x given y था, दूसरा y given x पूछा है। सो अगले पेज पे लिखता हूं मैं सेम इसी क्वेश्चन। सो ये क्वेश्चन ये था कि आपको ज्वाइंट दे रखा है 2 0 है ना, ये था ना 0 less than x less than y less than 1 otherwise. अब आपके पास क्या पूछ रहा है आपसे, अब आपसे पूछ रहा है कि ठीक है, सो अब है CDF of y given x बराबर हाफ, सो हाफ हाफ ये निकालो। तो कुछ लोगों ने 1 बताए थे, तो यहाँ तुम अगर फाइंड, तुमने फाइंड किया था ना, कंडीशनल पीडीएफ निकालो y given x या x is equal to x पहले फाइंड कर लो। तो ये हमारे पास क्या डेफिनेशन है, joint upon margin of joint 2 था या 2 टाइम 1 माइनस x, तो ये आया था फाइनली। सो ये आपका 1 अपॉन 1 माइनस एक्स आया था, ठीक है। और ये कब था, जब y की वैल्यू x to 1 है, देख लो। तो यहां से अगर CDF निकालोगे, जैसे मैं अगर पुट कर दूं वैल्यू जैसे हाफ है, तो अगर मैं हाफ पुट कर दूं तो यहां से आ जाएगी, पुट करना हाफ 2 आ जाएगा इस तरीके से, देख लो। अब आपको इसका CDF चाहिए, CDF of y at half, so y at half कितना आ जाएगा ये, तो अब आएगा आपके पास बताओ भाई, 2 का इंटीग्रेशन करेंगे y के रिस्पेक्ट में, और y की लिमिट कहाँ से क्या रखेंगे बताओ? यहाँ पे, यहाँ लिमिट क्या लूँ मैं, या यहाँ मैं लिमिट पर चेंज करता हूँ, d मान लो u कर दूँ या dv कर दूँ, सो v की लिमिट में क्या लूंगा, या dt कर दूँ, तो t की लिमिट क्या लूंगा,
1/2 से 1।
1/2 से 1 क्यों लेंगे, हम CDF y पे निकाल रहे हैं ना,
1/2 से 1।
हाँ हम y पे फाइंड कर रहे हैं। 1 तब करेंगे जब पूरा इंटीग्रेट कर रहे हो हम कभी क्या कर रहे हैं कि y पे CDF, जैसे आप लोग CDF निकालते हैं ना x पे, तो माइनस इन्फिनिटी से x लेते हैं आप, तो वैसे ही यहाँ पे सपोर्ट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, हाफ से। सो हाफ से स्टार्ट करके आप कहाँ तक लेंगे, y तक। सो ये कितनी आ जाएगी, तो ये आपके पास आ जाएगी 2 बाहर है, y minus 1/2। Check करो भाई बाकी लोग, तो ये CDF है y given x is equal to 1/2 का, ठीक है, y given 1/2 कब, सो ये चीज है 2 टाइम y minus 1/2 अगर y की वैल्यू 1/2 से 1 है, ठीक है। इसको अगर स्टैंडर्ड वे में लिखे, जैसे हम स्टैंडर्ड वे में CDF लिखते हैं, तो अगर उस तरीके से लिखूं तो कैसे लिखते हैं, f of y given x is equal to half, मतलब x is equal to half एक गिवन इवेंट हुआ, मतलब उस तरीके से। So y given half, so इसका CDF लिख रहे हैं, 0 होगा अगर y की वैल्यू लेस देन हाफ है, और ये जो पॉइंट आया हुआ है 2 टाइम, ओपन कर लो उसको, सिंप्लीफाई कर सकते हैं ना, 2y minus 1 हो जाएगा, 2y minus 1 अगर y की value more than equal to half less than 1 है, और वैल्यू 1 हो जाएगी अगर y more than equal to 1 है। चेक कर लीजिए। तो ये conditional CDF of y at x, समझिए, पहले मैं कंडीशनल जनरल निकाला, कंडीशनल PDF, फिर उसके बाद उसमें हाफ रख दिया x को, अब उस PDF से CDF निकाला। तो एक नॉर्मल PDF मान के चलो, गिवन तुम भूल जाओ चाहो तो, एक PDF 2 है इस सपोर्ट पे, अब इसका CDF कैसे निकालेंगे, तो हाफ से y में इंटीग्रेट करके। देखो भाई अभी बताओ, अब इसके हिसाब से हमारा आंसर क्या आना चाहिए, तो यहाँ तुम हाफ रख दो अब, सो अगर तुम इसमें हाफ रख दोगे y तुम्हारा किस हाफ आ रहा है, सो 2 into half minus 1, so 1 minus 1 तो 0 आ रहा है। चेक करो भाई, ओके है कि नहीं?
हाँ सही।
तो लास्ट क्लास वाला देखो, वहां तुम्हारा इसमें उल्टा दिया था मैंने कॉम्प्लीमेंट।
सर।
हाँ
सर वो जो ये मार्जिनल निकाला था उसमें पिछली बार लिमिट, सिर्फ लिमिट पुट करके आंसर आ गया था, सही आंसर।
हाँ,
मतलब पर अभी इसमें नहीं आया सही आंसर।
पिछला बार किस किस तरीके, दो तरीके से हमने किए थे पिछले बार, एक ऐसे और एक इसको यूज करके।
सर यहाँ पे मैंने क्या किया था, 2 by 3 by 2 x लिखा है ना आपने।
यस, यहाँ पे, हाँ हाँ
सर मैंने इसका वो जॉइंट अपन मार्जिनल निकाल लिया था, तो उससे आंसर सही आ गया था, और लिमिट 0 to 2 by 3 लिया था।
हाँ, 0 to 2/3 आपने इसलिए लिया, यहाँ आपने 0 to 2/3 ले लिया, लेकिन आपसे पूछा गया तो 0 से 1/3 लिया होगा आपने, क्योंकि वो 1/3 पे पूछा था ना।
हाँ,
तो यहाँ भी आप वो कर सकते हो। देखो आप यही चीज यहाँ भी, यहाँ कहाँ से स्टार्ट हो रहा है सपोर्ट,
1/2 से
और आपको कहाँ पे फाइंड करना है,
1/2 पे।
तो 1/2 से 1/2 लिमिट ले लो,
अच्छा।
0 आ जाएगी। तो डायरेक्टली अगर हम फाइंड करेंगे, जो आप ये मेथड बात करो, मैंने यहाँ भी किया है वो मेथड जो आप कह रहे हो, इससे किया ना, 0 से 1/3 लिया मैंने, 0 से 1/3 पीडीएफ का इंटीग्रेशन, क्योंकि 1/3 पे चाहिए था। तो यहाँ पे 0 से स्टार्ट इसलिए हुआ क्योंकि इस पीडीएफ का सपोर्ट 0 से स्टार्ट हो रहा है। नेक्स्ट वाले में जो पीडीएफ का सपोर्ट है ना, उस पीडीएफ का सपोर्ट ही हाफ से स्टार्ट हो रहा है। तो जब आप सीडीएफ फाइंड कर रहे होंगे, अगर मैं सीडीएफ निकालता हूँ नॉर्मल वे में, जैसे ये तो उसको यूज कर लिया ना, तो अगर जैसे आप कह रहे हो वैसे फाइंड करो इसकी वैल्यू, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये क्या इंटीग्रेशन होगा, हाफ से स्टार्ट करना है क्योंकि सपोर्ट हाफ से स्टार्ट है और हाफ तक ही जाना है, तो हाफ से हाफ तक जाना है। F of y given x बराबर हाफ, और ये पीडीएफ कुछ भी हो हाफ से हाफ में तो जीरो ही आएगा, ये चीज है। ये एक छोटा सा क्वेश्चन था।
अच्छा, वो मैंने वन ले लिया था इसलिए गलत हो रहा था।
हाँ, तो आपने जो फाइंड किया 1 पे सीडीएफ फाइंड कर लिया, वो 1 पे आ गया, वो सीडीएफ एट 1 आपका जो आंसर है ये 1 यहाँ होता तब वो आंसर आता,
हाँ सर, सेम गलती हो गई, तभी आंसर आता था।
ठीक है ना। क्योंकि ये फुल, वो तो 1 आ जाएगा, फुल सपोर्ट ले लिया तुमने तो फुल सपोर्ट पे तो आ ही जाएगा इंटीग्रेशन 1। तो ये तो तुम्हारा डेफिनेशन है कंडीशनल सीडीएफ का, एक दो क्वेश्चन किया, अगर तुम फाइंड करो डिटेल में।
मतलब सर इन जनरल उसको x to y तक इंटीग्रेट करना था कंडीशनल को।
हाँ x to Y, हाँ जहां से जहां तक पहुंचना है तुम्हें, यस x से स्टार्ट हो गए इन जनरल, मैं पूछ रहा था इन जनरल निकाल के देखो क्या आएगा। अगर इन जनरल हम फाइंड करें इसी क्वेश्चन में, अब देखो जरा, तो हमारे पास ज्वाइंट पीडीएफ है 2 0 0 less than x less than y less than 1, ठीक, 0 अदरवाइज। अब मुझे इन जनरल फाइंड करना है CDF of x given y is equal to y, x given y। So by definition अगर हम जाएंगे तो हमारे हिसाब से ये डेफिनेशन होगा, तो अब देखो x के रिस्पेक्ट में तो x का लिमिट क्या था 0 से y, अभी 0 से, लेकिन यहाँ पे x तक ही जाना पड़ेगा। लेकिन ये भी कंडीशन है कि जब y less than 0 है ना, यहाँ पे तुम अगर देखोगे सो हमारा रीजन कौन सा है, x less than y है, सो x जो है लेस देन y है, ओके, तो ये वाला रीजन है, ठीक।
हाँ।
अब आप जब इंटीग्रेट करोगे इसको, तो अभी कहाँ से स्टार्ट करोगे, यहाँ पे मैं x के रिस्पेक्ट में ना, बाय डेफिनेशन अगर लिखूं मैं, तो हम लोग डेफिनेशन यही लिखेंगे ना, probability x less than equal to x given, यहाँ y is equal to y लिखा हुआ है, मीनिंग वही है, क्योंकि जब ब्रेक करोगे तो मीनिंग वो है कि y should belong to interval. तो यहाँ पे वैसे तो f of x given y x given y d x, लेकिन x का CDF है तो x ना लिख के हम t लिख देते हैं। So t given y d t, integration कहाँ, x तक तो जाएगा, कहाँ से स्टार्ट होगा, क्योंकि x तक जाएगा, लेकिन आपको देखना है स्टार्ट कहाँ से होगा, तो ये सपोर्ट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये देखना पड़ेगा आपको।
0 से स्टार्ट।
तो सपोर्ट स्टार्ट हो रहा है 0 से। अब आप ये क्वांटिटी निकाल सकते हैं आप, ठीक है ना। सो ये क्वांटिटी हमने निकाला हुआ भी है। सो इसका कंडीशनल कितना आया था, 0 से x हो गया। ये कंडीशनल बताओ x given y, तो निकाल सकते हैं सेपरेटली। 1 बाई y आया था ना ये, जब गिवन y हो तो 1 by y d t, so 1 by y d t, ये सिंप्लीफाई कर लो। सो कितना हो गया, x by y आ जाएगा ये। कब, अब यहाँ x का वो लिखना है, तो x की लिमिट क्या होगी जब y given हुआ ना, so for x between 0 to ये हो गया।
हाँ, 0 to y।
तो मैं इन जनरल फाइंड कर रहा हूं, I am finding conditional CDF in general. तो यहाँ पे क्या अगर मैं डायरेक्टली लिखूं पूरा स्टैंडर्ड फॉर्म में, तो मुझे क्या मिलेगा, तो यहाँ से ये तो y बराबर है ना, तो अगर कंडीशनल CDF जैसे हमने फाइंड किया है, so conditional CDF of x given y is equal to y. So ये 0 when x is less than 0, x by y when x is more than equal to 0 less than y, fine, and 1 when x is more than equal to y,
हाँ यही।
ठीक है। तो ये आपके पास आ गया क्योंकि y given होगा। अगर y जैसे हमने जो क्वेश्चन आपको दिया, सो हमने जो क्वेश्चन दिया आपको उसमें y को जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया था इस क्वेश्चन में, y की वैल्यू 2/3 दे रखी है ना, y 2/3 दे रखी है, तो आप यहाँ y को 2/3 रख दो। सो जहां जहां y दिख रहा है 2/3 रख दो आप, तो ये 2y यहाँ आ गया ना, 3/2x आ गया था, याद होगा आपको। सो ये जो एक्सप्रेशन मैंने फाइंड किया ये कंडीशनल CDF है x given y का। आप ऐसे ही मुझे बताओ जरा expression f of conditional CDF of y given x का, आप लोग खुद सॉल्व करके बताओ। जैसे मैंने वो लिखा ना उसी तरीके से ये लिख के बताओ मुझे आप। यहाँ बताओ, चलो यहाँ लिखता हूँ मैं, क्लोन कर लिया क्या,
So y x to 1 में हो जाएगा आपका y minus x by 1 minus x।
अच्छा,
इससे पहले बाद में हम लोग कर लेंगे।
0 जब y की वैल्यू लेस देन x है और 1 जब y more than equal to 1 है, ऐसा कह रहे हो?
हाँ सर यही आ रहा है।
हाँ एक।
क्या बाकी लोग एग्री करते हैं या मैं प्रूफ करके दिखाऊं? चेक करो जी, बाकी लोग नहीं फाइंड कर पा रहे, शर्माना नहीं है, आप पूछो फिर हम जैसे, ठीक है ना, हाँ शर्माना नहीं है इसमें, ट्राई करो बताओ आ रहा है कि आपका आंसर नहीं आ रहा।
हाँ सर हो गया।
जैसे मैंने एक कैलकुलेट करके दिखाया ना आपको, उस तरीके से आपको दूसरा करना है।
यस सर, सेम आ रहा है। Yes sir.
चलो आगे बढ़ते हैं। ऐसे कंडीशनल सीडीएफ पे बहुत ज़्यादा फॉर्मूला, हमने कंडीशनल क्वेश्चन देखा था लास्ट क्लास में I think, लेकिन कंप्लीट ही कर लेते हैं फिर क्वेश्चन देखेंगे, वरना फिर भटक जाएंगे हम।
हाँ सर वैसे करे थे।
हाँ तो हम लोग पहले चलो तो सिलेबस में क्या है, एक बार सिलेबस को ज़रा देख लेते हैं कैसे कह रहा है वो। तो हम लोग ये डिस्कस कर रहे हैं ना, तो हमने देखा रैंडम वेक्टर क्या है। तो रैंडम वेक्टर कुछ नहीं, ऑर्डर पेयर ऑफ या order triplet of random variables है। ज्वाइंट एंड मार्जिनल सीडीएफ, तो हमने ज्वाइंट सीडीएफ देखा था, मार्जिनल सीडीएफ भी देखा है।
Discrete continuous type random vector simple है, दोनों डिस्क्रीट दोनों कॉन्टिन्यूअस है तो रैंडम वेक्टर कॉन्टिन्यूअस डिस्क्रीट होगा। Joint marginal PMF, joint marginal PDF, conditional CDF, conditional PMF, conditional PDF, ये सब देख लिया। कंडीशनल ना, यहाँ पे कंडीशनल पहले सीडीएफ लिखा हमने, अभी कंडीशनल सीडीएफ डिफाइन किया। कंडीशनल पीएमएफ लास्ट क्लास में डिफाइन किए थे, कंडीशनल पीएमएफ भी लास्ट क्लास में डिफाइन किए थे। अब इंडिपेंडेंस ऑफ रैंडम वेरिएबल, हालांकि कंडीशनल एमजीएफ अगर करना चाहो तो वो कुछ नया नहीं होगा एक्चुअली, वो जैसे बाकी डिफाइन करते हैं वैसे ही होगा, तो कुछ नया नहीं होगा। जैसे अगर बोलूं कि MGF of x given y in terms of t, तो ये कुछ नया नहीं होगा, है ना। So conditional MGF of x given y, so क्या होगा डेफिनेशन कोई बताओ?
To the power x given y.
Sir e raise to x by y into t।
Expectation e की power t time x,
x given y को।
ऐसा बोल दो।
अच्छा ऐसे लिख।
तो जब भी गिवन हो गिवन गिवन चलता रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको खोलोगे अगर कॉन्टिन्यूअस है तो e की पावर tx into क्या होगा, ठीक,
हाँ सर, फंक्शन कंडीशनल वाला आ जाएगा बस।
बस खाली कंडीशनल चलता रहेगा पीडीएफ में, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। डिस्क्रीट हुआ तो समेशन हो जाएगा वैसे ही, ओके। जैसे एमजीएफ कहीं जरूरत पड़ी y given x की, सिमिलर है, तो मैं सिर्फ कॉन्टिन्यूअस में लिख रहा हूँ, डिस्क्रीट में समेशन हो जाएगा। तो वैसे ही e की power ty given x is equal to x। तो तुम देख रहे हो ना, एक्चुअली y का ही एमजीएफ निकल रहा है, यहाँ x का ही एमजीएफ निकल रहा है under that condition. So under that condition आपको कंडीशन गिवन उस अंडर कंडीशन में ये भी ऐसे ही है। सो e की power ty time PDF of y given x, sorry यहाँ
सर रेंज कंडीशनल पे नहीं आएगी इसकी, या वो भी डिपेंड करेगी?
नहीं, हाँ रेंज तो डिपेंड करेगी क्योंकि वो जो पीडीएफ का डोमेन कैसा है उस पर डिपेंड करेगा।
और अभी आपने गिवन पे चलेगी।
अभी तो मैं फुल लिख रहा हूँ, डिपेंड करेगी। जैसे मान लीजिए अगर ऐसा है कि जो conditional PDF x given y है इसका रेंज है 0 to y, तो यहाँ 0 to y लिखेंगे क्योंकि y given होगा, y मान लो 5 गिवन है तो 0 से 5 करना पड़ेगा। तो डिपेंड करेगा कि ये जो कंडीशनल है ना इसका वो कैसा है, ये कंडीशनल जो है इसका पीडीएफ कैसा है, मतलब उस रेंज सपोर्ट कैसा है, कंडीशनल पीडीएफ के हिसाब से काम होगा। मतलब ये नॉर्मल मान लो ना एक पीडीएफ है, सिंपल एक पीडीएफ है, तो जैसे आप किसी भी एक पीडीएफ का एमजीएफ निकालते हो वैसे ही कंडीशनल पीडीएफ भी एक पीडीएफ है, तो उसका वैसे ही एमजीएफ निकलेगा, ठीक है।
तो ऐसा होगा। सो ये कैलकुलेट कर सकते हो कि अगर कोई कंडीशनल पीडीएफ पहले निकालो, मतलब बिल्कुल प्रोसेस वही है, ज्वाइंट दिया है तो मार्जिनल निकलेगा, मार्जिनल से कंडीशनल, ज्वाइंट मार्जिनल दोनों के हेल्प से कंडीशनल निकलेगा। कंडीशनल पीडीएफ तक पहुंच गए तो अब कंडीशनल तुम मीन निकाल सकते हो, वेरिएंस निकाल सकते हो, ये एमजीएफ निकाल सकते हो। जैसे अगर मान लो होता है variance of x given y, तो कैसे डिफाइन करोगे आप? मान लो y is equal to y, so how do you define?
Sir वैसे ही निकालेंगे ना, expectation of x square given y और फिर माइनस में एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई का होल स्क्वायर।
हाँ वैसे ही चलेगा, बस जो भी गिवन है वो चलता रहेगा इस तरीके से, ठीक है। सो है ना, वैसे ही बाकी तो है, जैसे हम तो डिफाइन तो अभी करना ही है ना, वैसे ही है। अच्छा मैं कल डिफाइन कर रहा था एक्सपेक्टेशन, तो ये कंडीशनल बात ही कर रहे थे, कंडीशनल हमने डिफाइन किया था लास्ट क्लास में ना, ये हमने लास्ट क्लास में डिफाइन किया था, तो मैंने कहा था वैसे ही होगा, है ना। सो मतलब कुछ नहीं, कंडीशनल है तो उसके हिसाब से ही काम होगा, है ना। सो उससे पहले मुझे लगता है वो डिस्कस कर लेते हैं। सो ये तो वैसे ही है, x into, ये तो लास्ट क्लास में भी डिफाइन किया था, जो भी पॉसिबिलिटी है x की उसके हिसाब से ब्रेक कर दो। कॉन्टिन्यूअस है तो इस तरह से, अगर ये तुम्हें कोई फंक्शन ऑफ x है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हाँ, तो वैसे ही हो जाएगा। तो ये कुछ नया नहीं है, मतलब बस कंडीशन, बाकी वही फॉर्मूला लगा रहे हो आप, कंडीशनल यहाँ पे, यहाँ कंडीशनल पीडीएफ यूज हो रहा है, वही है। एनीवे पहले सिलेबस के हिसाब से चलते हैं। सिलेबस क्या कह रहा है आगे हमें डिस्कस करना है इंडिपेंडेंस को, है ना। तो ये कह रहा है कि कंडीशनल है ना, यहाँ तक हो गया, इंडिपेंडेंस ऑफ रैंडम वेरिएबल, तो हमें इंडिपेंडेंस ऑफ रैंडम वेरिएबल देखना है, है ना। ये कंडीशनल मोमेंट्स, कंडीशनल वेरिएंस, ये सब बाद में आएगा, पहले ये देख लो इंडिपेंडेंस ऑफ रैंडम वेरिएबल। तो आओ पहले इंडिपेंडेंस डिफाइन करते हैं।
अब यहाँ more than one random variable होगा। So independence of random variables define करना है मुझे। तो मान लो आपके पास कोई दो रैंडम वेरिएबल है, two random variable x and y, so depend करता है डिस्क्रीट है या कंटिन्यूअस। सो मान लो मैं अगर डिस्क्रीट की बात करूं, two discrete random variable x and y are independent if and only if, क्या होगा? If and only if, क्या लिखोगे?
Joint equals to marginal का प्रोडक्ट।
सिंपल। तो जो ज्वाइंट पीएमएफ लिख लो, सो ये है joint PMF is equal to product of marginal PMF for all x y, her x y के लिए होल्ड करना चाहिए। ये हो गया। मैं थ्योरम्स लिख रहा हूं या डेफिनेशन लिख रहा हूं ऐसी पॉइंट बना के। So two continuous random variable x and y are independent if and only if, क्या होगा कि हाँ joint PDF is equal to product of marginal PDF, ठीक है, इस तरीके से होगा।
Joint PDF equal to
सो ये मार्जिनल पीडीएफ xy का है, उसका प्रोडक्ट ज्वाइंट के इक्वल है। इन जनरल कोई भी रैंडम वेरिएबल हो, है ना। सो तीसरा पॉइंट अगर मैं लिखूं, any two random variable x and y, तो यहां रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया मैंने, डिस्क्रीट कॉन्टिन्यूअस कोई भी दो, these are independent if and only if, क्या होगा बताओ?
सर उनका जॉइंट बेसिकली उनके मार्जिनल के प्रोडक्ट।
जो ज्वाइंट सीडीएफ है, सीडीएफ कोई अलग नोटेशन थोड़ी है, सीडीएफ दोनों के लिए सेम ही लिखा जाता है,
হ্যালো।
ठीक है।
কল করতাম তো।
और एक और लिखूं अगर मैं, सो ये तो हो गया तुम्हारा किसके टर्म में, पीडीएफ
না না, মা বলছিল যখন কি এসেছিস।
पीडीएफ पीडीएफ, मतलब पीएमएफ पीडीएफ सीडीएफ, और एक और आएगा, सो मैं थ्योरम के तौर पर लिख देता हूं, टू रैंडम वेरिएबल, यहां फिक्स नहीं किया डिस्क्रीट या कॉन्टिन्यूअस, कोई भी, x and y are independent If and only if क्या होगा, if and only if,
hmm.
Sir MGF वाला फॉर्म।
NGF।
हाँ तो यहाँ MGF भी इसको होल्ड करेगा एक्चुअली,
কত মানে
इस तरीके से होगा। अब क्या है,
হুম।
कंडीशनल।
हाँ कंडीशनल से भी लिख सकते हैं, यस। सो कंडीशनल को भी यूज कर सकते हैं। सो कंडीशनल को आप यूज करेंगे। सो
আচ্ছা।
अगर मान लीजिए ऐसा है कि f of x given y x given y is equal to क्या हो जाएगा, f x of x, ठीक है। इसी को तुम और रिलेट कर सकते हो, f of y given x y given x is equal to f y of y।
হ্যাঁ হ্যাঁ, বল। হুম।
ये क्या लिख रहा हूं मैं, एक मिनट, यहाँ थोड़ा सा कैपिटल स्मॉल का चक्कर है, ठीक है।
सर सेम केस सीडीएफ में भी हो जाएगा।
हाँ सीडीएफ में भी हो जाएगा।
ওটা। হুম। যাওয়ার সময় তো কোথায় অফিস টাইমে প্রচুর ভিড় থাকে। আচ্ছা।
MGF के केस में बोल सकते हैं ऐसा, एमजीएफ के केस में बोल सकते हैं कंडीशनल।
मतलब सब में कंडीशनल अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कंडीशनल एमजीएफ का भी, क्योंकि वो फ्री हो जाएगा ना उससे, इस तरह से है। ये कुछ डेफिनेशंस है, कुछ थ्योरम्स हैं एक्चुअली। मेन एक्सपेक्टेशन में क्या होता है, अगर जैसे मान लो हम लोग डिफाइन कर रहे थे ना, कुछ और रिजल्ट्स क्या है कि
আচ্ছা।
मान लीजिए अगर एक्स वाई इंडिपेंडेंट है, है ना, then, अच्छा अभी आप ये जानते हैं कि E of x into y equal हो जाएगा E x E Y के, है ना। लेकिन ये if and only if नहीं है, ये रिजल्ट जस्ट वन वे है, है ना, ये जस्ट वन वे रिजल्ट है। मतलब अगर ऐसा हो रहा है जरूरी नहीं इंडिपेंडेंट है, एक्स वाई अगर इंडिपेंडेंट है तो ऐसा होगा। यही चीज बाद में कोवेरियंस पे आ जाएगा। ओके, ये सब कुछ रिजल्ट्स हैं, हालांकि बहुत सारे रिजल्ट है ऐसे तो। इनफैक्ट अगर ऐसा होता है कि if x and y are independent then some function of, कोई वेल डिफाइंड फंक्शन है, मान लीजिए function of x and other function of y, they are also independent, ठीक है, इस तरीके से। और इस पे एक अच्छा क्वेश्चन, मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, आप लोग ट्राई करके बताना। तो पहले तो आओ कुछ क्वेश्चंस ट्राई कर लेते हैं, जो एग्जाम के ही हैं वही ट्राई कर लेते हैं, तो उससे ही कुछ कीजिए, फिर मैं कुछ क्वेश्चन लिखूंगा। इंडिपेंडेंट पे कैसे कैसे कॉन्सेप्ट लगाने हैं ना, या अगर मैं इसमें देखूं क्या क्या लगा रखा है, ये क्वेश्चन लिखता हूँ फिर इस पे आते हैं। इससे पहले एक क्वेश्चन लिखो जरा, इसको ट्राई करो। सो ये क्वेश्चन 1 है, let joint PDF of x and y is, ठीक है, तो बताओ जरा, क्वेश्चन ये तुम्हारे पास ऑप्शन है, then option A है x and y are independent. अच्छा मैं जस्ट ऑप्शन ही बनाता, मैं पूछ रहा हूँ, बताओ क्या इंडिपेंडेंट है? आंसर यस या नो में होगा।
नो।
ओके ठीक है ना।
सर नहीं है।
नहीं।
सो कैसे पता चला डायरेक्टली?
फिर ये सेपरेट नहीं हो रहा है ना।
हाँ, इसको हम सेपरेट नहीं कर सकते, लेकिन मजे की बात क्या है, अभी आगे पढ़ोगे आप इसमें, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर इंडिपेंडेंट है, मैं बता ही दिया।
हाँ यस सर, रोहतगी का क्वेश्चन है ना सर ये।
हाँ, ये एग्जाम में भी आए हैं उसमें थोड़े। सो
सर ये सेम क्वेश्चन आ रखा है पेपरों में, सेम पीडीएफ से बिल्कुल।
तो इसमें क्या होता है, आगे अगर एक्स स्क्वायर का तुम अगर निकालो, फाइंड करो, इसमें अगर लिखा है ना ये आंसर, तो चलो इसका आंसर है नो। लेकिन अगर तुमसे पूछा जाए, अगला क्वेश्चन मैं बनाता हूँ, पहला पार्ट, दूसरा part, x square and y square are independent. अब ये चेक करके देखो तो इसका आंसर यस है, आप ट्राई करो। सो हालांकि ट्रांसफॉर्मेशन यूज कर सकते हो, अभी टू वेरिएबल का तो नहीं पढ़ा है, लेकिन वो आगे मुझे लगता है डिस्कस करना चाहिए इसको, ठीक है ना। बस बता दिया, आगे डिस्कस करते हैं इसको, है ना, तुम इसको देख सकते हो।
सर एक्सपेक्टेशन लेके भी कर सकते हैं ना?
लेकिन एक्सपेक्टेशन not independence की गारंटी देगा। अगर मान लीजिए E of x into y is not equal to E x into E y है तो ओके है।
हाँ yes sir.
जैसे मैं ये थ्योरम लिख रहा था, तो इसका मैं कंट्रा पॉजिटिव अगर लिखूंगा ना तो आप एक चीज बता पाएंगे। वैसे मतलब अगर ऐसा है एक्सपेक्टेशन है कि आप नॉट, आप बस ये बता सकते हैं इंडिपेंडेंट नहीं है, ये नहीं बता सकते। इसका कंट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट क्या होगा, इसी का इक्विवेलेंट दूसरा स्टेटमेंट क्या लिख सकता हूं मैं इसी थ्योरम से?
Sir not equals to,
हाँ, सो अगर ऐसा हो if E of x into y equal नहीं है ई एक्स इंटू ई वाई के,
तो हम ये बोलेंगे कि x और y independent तो नहीं है।
हाँ, तो ये गारंटी दे सकते हैं कि x and y are not independent.
100।
आप ये गारंटी दे सकते हैं कि ये इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो x and y are not independent.
sir CDF के मेथड से करके देखें, उससे हो सकता है।
हाँ, सीडीएफ से हो जाएगा। देखो तो हालांकि इसमें बहुत मुश्किल नहीं है, आसान है ये। देखो अगर इसको जैसे ट्राई करो, एक्स वाई इजीली तो मार्जिनल निकाल सकते हो, तो इसके लिए तो सिंपल आंसर ये है कि आप चेक करोगे कि जो ज्वाइंट पीडीएफ है ये इक्वल नहीं है इसके, तो ये यहां से आ जाएगा। इसका अगर आप चेक करो तो आप ज्वाइंट CDF निकाल सकते हो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का, मान लो u v के टर्म में लिख लो, सो ये इक्वल आ जाएगा x square u and y square v, so ये तुम्हारा इक्वल आ जाएगा, तो इसीलिए ये इंडिपेंडेंट है। इनफैक्ट आप ये भी प्रूव कर सकते हो कि एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का अगर मैं PDF निकालूं तो इक्वल आएगा, वो भी कर सकते हैं, लेकिन ये भी काफी इक्विवेलेंट ही तो है, दोनों इक्विवेलेंट ही तो है ना, तो ये भी दिखा सकते हैं आप। इसको प्रूव करने में थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आएगा तभी इसको आगे करेंगे। अभी एग्जाम्स का देखते हैं जो क्वेश्चंस इंडिपेंडेंस पे है, जहां पे ट्रांसफॉर्मेशन की जरूरत ना पड़े, जस्ट मार्जिनल से हम लोग डिसाइड कर सके।
सर, तो वहाँ पर क्या एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के लिए मतलब कोई दूसरा PDF लाना पड़ेगा?
हाँ, मतलब u बराबर मान लो x square है और v बराबर अज्यूम कर लो आप y square है, तो ये नया, अब यहाँ पे चेंज ऑफ वेरिएबल हो गया, मतलब आपको
मतलब जैकोबियन टाइप का कुछ कॉन्सेप्ट जो आपने वेरिएबल।
कर सकते हैं जैकोबियन, बिना जैकोबियन का भी हो जाएगा ये। सो उसके लिए क्या है कि इस क्वेश्चन को अगर मैं सॉल्व करूं सो बिना जैकोबियन का भी ये हो जाएगा। कैसे?
হ্যাঁ হ্যাঁ।
तो मैं अगर मान लो u comma v, u मान लिया x square को और v मान लिया y square को, तो क्या हो गया x square less than equal to u, y square less than equal to v।
বাবা।
अगर ये आप कैलकुलेट करो, इसको सिंप्लीफाई करो आप, तो सिंप्लीफाई करो तो यहां से क्या मिलेगा आपको, जो x की वैल्यू है mod x less than root u, ये आएगा ना, and mod y less than root under v। Check कीजिए, so mod x is less than u and mod y is less than v।
ভালোবাসাটা দিয়েছি। হ্যাঁ।
अब आपके पास क्या मतलब है, इसका मतलब ये हुआ,
বলার তো ওখানে।
सो इसको देखो आप, इसका मतलब क्या हुआ, सो इसका जो मीनिंग है, सो यहाँ पे अगर आप क्या हो गया तो इसका मतलब है कि double integration f x y का ज्वाइंट PDF use करो, x की लिमिट कितनी है, माइनस रूट you से प्लस रूट you, open करोगे तो क्या आएगा, और y का माइनस रूट अंडर we से, हाँ अब ये तो करेक्ट किया जा सकता है, आपको ज्वाइंट PDF यहाँ दे रखा है,
माइनस रूट we. हाँ,
অ্যাকচুয়ালি ডাল ভাতকে ওরা আলাদা করে ডাল চাল বলে।
तो मार्जिनल से निकाल के ट्रांसफॉर्म कर लेंगे, आ रहा है इंडिपेंडेंट।
हाँ तो ये आ जाएगा एक्चुअली। तुम इसकी वैल्यू निकालो तो ये आप इस वाले को पुट करो, यहाँ ज्वाइंट PDF x y का है, क्योंकि ये था ना, क्योंकि इसका मतलब ये था कि x की वैल्यू माइनस रूट you से प्लस रूट you में और y की वैल्यू माइनस रूट we से प्लस रूट we में।
तो यहाँ से अगर आप फाइंड करोगे तो ये आ जाएगा, इसको कैलकुलेट करो तो एट the end ये ऐसा आ जाएगा, CDF of u into CDF of v आ जाएगा। अब u का CDF अलग से कैलकुलेट कर लो, अगर आप u का CDF अलग से कैलकुलेट कर सकते हो ना, कोई दिक्कत नहीं है। U मतलब x square, so less than equal to u, तो यहाँ से भी यही आ जाएगी, x more than minus root u less than root u। अब ये तो कैलकुलेट किया जा सकता है, माइनस रूट u से प्लस रूट u, x का मार्जिनल निकाल सकते हो कि नहीं, हो जाएगा ना, यहाँ से ज्वाइंट से मार्जिनल आ जाएगा x का, तो यहाँ से आपका आ जाएगा इक्वल टू आपका आ जाएगा marginal of u, similarly marginal of v similar way में इसी तरीके से आ जाएगा। तो आप ये प्रूव कर दोगे तो यहाँ पे f of u v joint CDF, हाँ
Sir जब जॉइंट PDF लिखेंगे तब एक्स वाई के जगह पे root u into root v आएगा क्या?
नहीं नहीं, आप एक्स वाई करो, एंड में इंटीग्रेशन वैसे करना है, यूवी के टर्म में आंसर आएगा आपका। आप यहाँ पुट एक्स वाई में ही करो, क्योंकि यहाँ एक्स का इंटरवल है ना, एक्स की वैल्यू यहाँ से यहाँ तक, वाई की वैल्यू यहाँ से यहाँ तक, तो मुझे एक्स वाई का ही पीडीएफ लिखना है। लिमिट आपका यू के टर्म में, तो आंसर you के टर्म में आएगा, तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो यू के टर्म में आएगा। हो जाएगा भाई, करके देखो, डाउट हो तो बताओ। अभी थोड़े कुछ PYQs देख लेते हैं।
हाँ सर, कर रहे हैं।
अच्छा तो कर सॉल्व करके देखो, जब तक मैं देखता हूँ, जब तक इंडिपेंडेंस वाले कुछ क्वेश्चन देखते हैं कैसे क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में।
सर वो पिछला एग्जांपल बताना तो एक बार।
अच्छा एक मिनट, तो
হ্যাঁ।
हाँ इसे बताइए कहाँ डाउट आ रहा है।
नहीं सर, वो सिर्फ देखना था लिमिट्स।
जी जी,
सर हम इसमें मार्जिनल और निकालने पड़ेंगे ना दोनों ये सीडीएफ के लिए।
हाँ, ये मार्जिनल सीडीएफ यहाँ से आ जाएगा, यू का लिख दिया, सिमिलर we का आ जाएगा, यू की जगह वी कर दो, ऐसे ही आ जाएगा। एक्चुअली यहाँ पे क्या है ना, एक्स वाई आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है कि नहीं? देखो
Yes sir.
X and Y identically distributed है, तो जो सीडीएफ तुम्हारा यू का आएगा वही सीडीएफ we का भी आएगा। तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर भी आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, लेकिन वो इंडिपेंडेंट भी है।
Sir जैसे एक्स के लिए जब निकाल रहे हैं मार्जिनल तो ये मोड y less than 1 पे इंटीग्रेट करेंगे इसको।
हाँ, एक्स के लिए मार्जिनल क्या निकाल रहे हो? हाँ, तो y की वैल्यू -1 से 1 में ले लो आप।
Yes sir.
जब x का मार्जिनल है ना, x का मार्जिनल पीडीएफ फाइंड कर रहे हो आप, तो इसको इंटीग्रेट करो y की वैल्यू -1 से 1 में, कैलकुलेट करके देखो और डिस्कस करो, कुछ प्रॉब्लम है तो।
हो गया सर।
हो गया ना? ओके
हाँ सर सही आ रहा है।
ठीक है, चलिए। चलिए ना। सो ये सब थोड़ा नॉर्मल वाला केस है, नॉर्मल का भी स्पेशल बाई वेट नॉर्मल आ जाएगा, हालांकि कर सकते हैं ट्राई, लेकिन कोवेरियंस वेरिएंस, अच्छा कोवेरियंस पढ़ना पड़ेगा ये सब उसके लिए
हाँ सर।
ना, ये सब थ्योरम बेस्ड क्वेश्चंस हैं,
হ্যাঁ, আছে, মাঝে মধ্যে খাই তাই।
ये सब आप ट्राई कर सकते हैं हम लोग। देखो ये JAM 2022 का है, तो इस तरह के क्वेश्चंस हम लोग देख सकते हैं कि हमने ज्वाइंट पढ़ा तो एप्लीकेशन ही पता चल जाएगा कि इस तरह क्वेश्चन डील कैसे करना है, तो इस बहाने हमारा कॉन्सेप्ट भी हो जाएगा। चलिए इसको जरा ट्राई करते हैं। ये बिल्कुल वही क्वेश्चन है, एक रीजन दे दिया हमने आपको, फॉर्मूला इसका लिखा था कि जब मेरे पास अगर ऐसा बोल दे कि probability x y belongs to some region R या सम रीजन एस, मान लो आर कोई रीजन है तो कोई बात नहीं, रीजन are पे मैं एक्स वाई के जॉइंट पीडीएफ को इंटीग्रेट कर दूंगा। तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगेगा कि अगर मुझे कोई रीजन दे दिया कि एक्स वाई यहाँ बिलोंग कर रहा है तो मैं उस रीजन पे इंटीग्रेट कर दूंगा। अप्लाई करके बताइए आप लोग आंसर मुझे। तो ये 44 JAM 2022 का है।
ও মানে।
মিক্সচারটা এটা।
1/6।
ओके, वाह। बाकी लोग वेरीफाई कीजिए या मैं सॉल्व करूं। अब देख लीजिए, ये रीज़न है आपका, ग्राफ बना सकते हैं आप। अच्छा ये तो ऐसे हालांकि बहुत आसान है नहीं, क्योंकि यूनिफॉर्म 0 1 है और इंडिपेंडेंट भी है, तो इंडिपेंडेंट है, आइडेंटिकल डिस्ट्रीब्यूटेड, मतलब इंडिपेंडेंट हमने पढ़ लिया कि ज्वाइंट जो होगा प्रोडक्ट ऑफ मार्जिनल होगा, दोनों का पीडीएफ 1 1 है तो 1 हो गया ये। dx dy, पहले dy लिखो, dy लिखो x square से x में और x की वैल्यू 0 से 1 में, तो ये डबल इंटीग्रल में कन्वर्ट हो गया ना, जिसको ये फॉर्मूला पता है।
हाँ सर 1/6 ही आ रहा है sir, ये तो इंटीग्रेशन की तरह ही है एक तरह से बस।
तो उसके बाद क्या हो गया, ये वाली चीज 1 हो गई क्योंकि यूनिफॉर्म 0 1 है, यूनिफॉर्म 0 ने पीडीएफ 1 होता है, तो ये 1 हो गई। और रीजन, ये रीजन दे रखा है आपको, x square से x, तो x square से x और 0 से 1 x की वैल्यू है। तो इसलिए डबल इंटीग्रेशन जानना जरूरी है ना, तो हम लोग कवर कर रहे हैं। सो अच्छा हो रहा है, पूरा सिलेबस पढ़ा रहा हूँ तो उससे मेरा भी थोड़ा इंटीग्रल रिवाइज, मैं भूल गया था एक्चुअली, तो रिवाइज हो गया इस बहाने। तो <clears throat> चलो तो अगला क्वेश्चन करें। तो ये मुश्किल नहीं है, आसान क्वेश्चन है, जिनको आइडिया है टू वेरिएट का सिंपल है कि आपको ज्वाइंट मिल जाएगा, पीडीएफ 1 है ना, x का पीडीएफ 1 y का 1, तो ज्वाइंट 1 इंटू 1, तो 1 इंटू 1 ज्वाइंट 1, तो इसकी वैल्यू 1। बहुत ईजी है। और इस रीजन पे इंटीग्रेट, तो किसी को डाउट नहीं होगा इसमें। तो
सर वो आंसर 1/6 कैसे आ रहा है?
इंटीग्रेट कीजिए, इंटीग्रेशन,
सर एक से x square by 2 आ रहा है, एक से x square x cube by 3, तो 1 by 2 minus 1 by 3 सही आ रहा है।
हाँ। हाँ सर, आ गया।
ठीक है ना। अगर मैं ग्राफ नहीं बनाया, ग्राफ बनाता 0 1 0 1 है, 0 1 0 1, तो y बराबर x square, तो y बराबर x square ये है, y बराबर x ये है, तो रफली ये है। तो इस रीजन पे इंटीग्रेट करना है आपको इस तरीके से, ठीक है। ये तो उस तरह इस तरह क्वेश्चन आया नहीं पहले, इसमें मीन वाला क्वेश्चन है ये, इस तरह का आया नहीं है, तो हालांकि अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन ये सिंगल रैंडम वेरिएबल का है। अभी रहने दो।
क्या होगा ये? जैसे ये है क्या, एक्स वाई इंडिपेंडेंट पॉइजन है। अच्छा ये ट्राई करो जरा, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का लग रहा है। क्या बोल रहा है ये, P is X Y independent Poisson है with parameter 1 2, then probability of this.
Sir ये एक बार अलग से निकाल देना क्वेश्चन, ब्लर हो रहा है।
हाँ इसको मैं उधर बुलाता हूँ इसको। सो क्वेश्चन ठीक है, कंडीशनल का ही है, तो एक बार ट्राई कर लेते हैं। देखो ट्राई करो इसको, विजिबल है क्वेश्चन, देख लो सब लोग, ट्राई करो, मुश्किल नहीं हालांकि आसान है, तो आप ट्राई करके देखो। एक्स वाई इंडिपेंडेंट है, पॉइजन पैरामीटर 1 2 का है, तो मतलब आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। सो हालांकि मुझे लग रहा है ये पी ये गलत है, ई आ जाएगा, ई आ गया, प्रोबेबिलिटी एट this है ना,
सर बाइनोमियल में कन्वर्ट करके हो जाएगा ना?
जरूरत नहीं है ऐसे तो कर सकते हो, हाँ उससे भी हो जाएगा। So x is equal to 1 given x plus y is equal to 4, यही ना।
Yes sir, binomial 4, 1/3।
Sir C I
so binomial 4 comma lambda है ना, लैम्डा 1, x का क्या था 1 था ना,
1/3
हाँ sir, 1/3
so lambda 1 upon lambda 1 plus lambda 2, so ये हो गया।
sir.
अब 1 पे प्रोबेबिलिटी निकाल देनी है इसकी। सो बाइनोमियल 4 में 4C1 P की पावर 1 और Q की पावर कितना 3 3, हाँ तो ये आ गया 4 टाइम 1/3 और 8/27।
Q.
ये सी दे रहा है आंसर।
ठीक है ना, सी आ रहा है ये, ओके। किसी को डाउट है देख लीजिए। एक थ्योरम यूज किया हमने, हमने पढ़ा था कि x अगर पॉइसन लैम्डा 1 है, y Poisson lambda 2 है, इंडिपेंडेंट है, तो x given x plus y is equal to binomial x plus y जो भी दे रखा है, comma lambda 1 upon lambda 1 plus lambda 2। ये थ्योरम यूज होगा आगे भी, है ना, राव ब्लैकवेल थ्योरम में, मतलब जब UMVU निकाल रहे होंगे हम ब्लैकवेल यूज करके। तो ये सब GATE के क्वेश्चन पहले थोड़े आसान थे, GATE के हैं तो ये पहले आसान आसान पूछता था ना, क्योंकि GATE मैथ्स में आता था। ये ऑर्डर STATISTICS पे बेस्ड है, है ना, second order stats, fourth order statistics का। देखो ज्वाइंट पीडीएफ पूछ रहा है, सेकेंड और फोर्थ ऑर्डर स्टैट्स का ज्वाइंट पीडीएफ क्या है, तो डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड है ना, फॉर्मूला बेस्ड है।
सर हाँ, हमारे में तो नहीं है ना,
हाँ
JAM में तो नहीं है ना सेकंड और थर्ड का ज्वाइंट, मतलब
नहीं, सेकेंड JAM में नहीं है, हाँ JAM में ज्वाइंट पे नहीं है, GATE में है। ये सब डिफरेंशियल इक्वेशन में भी इंडिपेंडेंट चल रहा है, लीनियर में भी है।
तो पहले JAM में क्या डिफरेंशियल इक्वेशन भी थी?
नहीं ये GATE का है, इसमें GATE भी अटैच्ड है ना। ये जो पीडीएफ मैं खोलता हूँ उसमें 2005 से 2023 का GATE का भी पेपर है और 2005 से 23 JAM का भी। तो पहले GATE MATHEMATICS में आता था ना, तो GATE मैथ्स का पेपर है, तो जहाँ पे कुछ है ना लीनियर अलजेब्रा डिफरेंशियल इक्वेशन भी है, जैसे ना ये सब डिफरेंशियल इक्वेशन लीनियर अलजेब्रा सब है इसमें। ओके, तो ये हालांकि थोड़ा सा है ना ज़्यादा हो जाएगा अभी। हाँ ये देख सकते हैं, ये वाला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा। तो 47 देखो, जैसे 47 जो है अभी जो हमने पढ़ा है, तो ज्वाइंट हम लोग पढ़ रहे हैं ना, तो ज्वाइंट पे बेस्ड है। सो ये ट्राई कीजिए, ये सब question at least division concept का हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि x1 जो है एक्सपोनेंशियल है, x1 जो है वो एक्सपोनेंशियल है, मीन 1, और x2 जो है गामा है विथ मीन 2 वेरिएंस। देखो अब यहाँ गामा में मीन वेरिएंस दे दिया तो कंफ्यूजन खत्म, समझ रहे हो ना। एक्सपोनेंशियल में मीन they दिया तो कंफ्यूजन खत्म कि कौन सा वाला पीडीएफ है। गामा में मीन वेरिएंस दे दिया तो यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं कौन सा पीडीएफ लेना, आपको खुद डिसाइड कर लेना है अब, मतलब यूनिक ही होगा, वैसा नहीं कि दो अलग अलग पीडीएफ में लेना उस तरह मिल जाएगा। x1 x2 independent है तो बताओ x1 less than x2 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, ट्राई करो। तो ये भी बिल्कुल सेम है, कॉन्सेप्ट वही है कि probability x1, x2 belongs to some region R, तो you just integrate over R, same concept.
ग्राफ बना सकते हैं आप, है ना। तो x1 less than x2 है, तो x1 x2।
1/4 आएगा, 0.25।
हाँ जी, बाकी लोग 1/4 आ रहा है आपका भी।
सर मेरा माइनस का 1/4 आया है, पता नहीं कुछ तो मिस्टेक।
अरे प्रोबेबिलिटी कैसे माइनस होगी?
अच्छा मैंने रीजन गलत ले लिया, इससे नीचे वाले में निकाल दिया, तो वो शुरू यहाँ से होगा।
मैं सॉल्व करूं या आगे बढ़ूं बताओ भाई बाकी लोग। तो आपको क्या करना है, इंडिपेंडेंट दे रखा है ना, सो fx1 x x1 fx2 x2 dx1 x2 इस तरीके से। और
सर एक बार लिमिट लिखना।
सर ये कॉम्प्लीमेंट का निकाल लिया हूँ सर, ये शायद 3/4 आएगा।
अच्छा चेक करो भाई,
हाँ सर, 3/4 ही है।
ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, जस्ट आपको अब लिमिट लेना है। जैसे x1 अगर लिख दिया मैंने तो x1 की लिमिट मेरा 0 से x2 हो जाएगा, ये x1 बराबर x2 है, तो x1 है 0 से x2। अगर मैं x1 लिख रहा हूँ तो 0 से x2 और x2 मेरा 0 से इंफिनिटी हो जाएगा। अब x1 तो लैम्डा है विथ मीन 1 है ना, तो विथ मीन 1 तो e की power minus x1, gamma with mean 2 variance 2। तो देख लो भाई मीन 2 वेरिएंस 2 होने के लिए कौन सा वाला पीडीएफ, कोई सा भी ले लो, है ना। सो 1 अपॉन अगर मैं गामा अल्फा बीटा की पावर अल्फा एक्स की पावर अल्फा माइनस 1 ई की पावर माइनस बीटा एक्स ये लूंगा, तो इसमें मीन आता है अल्फा इंटू बीटा, जो कि मेरा दे रखा है 2, अल्फा बीटा स्क्वायर दे रखा है 2, तो यहाँ से बीटा की वैल्यू आ गई 1, तो अल्फा आ गई 2, ठीक जी। तो ये मेरा पीडीएफ है जहाँ पे बीटा 1 है अल्फा 2 है। मैंने पहले मान लिया ये पीडीएफ है, तो इसके पीडीएफ के हिसाब से तो मीन वेरिएंस देख लो, तो इसका है ना mean alpha beta alpha beta square, तो पुट कर लो। तो इसका पीडीएफ जब पुट करोगे तो अल्फा को 2 रखो, गामा 2 1 होता है, बीटा को 1 रखोगे खत्म हो जाएगा। एक्स की पावर अल्फा को 2 रखोगे तो एक्स रहेगा, तो ये 2 का लिख रहे हो तो x2 रहेगा, और e की पावर माइनस बीटा तो 1 है तो माइनस x2 dx1 dx2। अब ये एक डबल इंटीग्रेशन का क्वेश्चन बन गया। आगे इंटीग्रेशन करूं या हो जाएगा देख लो। तो पहले x1 के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट है ना, x1 के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर लो, फिर जो बचेगा वो x2 के रेस्पेक्ट में हो जाएगा, फिर गामा वामा बन जाएगा।
सर हाँ हो गया।
तो जस्ट डबल इंटीग्रेशन।
सर मेरा वो हाफ माइनस 1 करके आ गया ना, इस वजह से नेगेटिव हो गया, वो प्लस होता तो 3/2 और फिर 1/2 से फिर सही आता।
দেখি অত সন্ধ্যাবেলা চলে যাচ্ছি, তারপর রাতে সন্ধ্যাবেলা আচ্ছা বৃষ্টি হয়ে এখন হয়তো বৃষ্টি হয়ে রয়েছে। এর পরের বারে চলে যাবে। হ্যাঁ। হুম হুম।
आगे बढ़े, देखो तो ये सब कुछ कॉन्सेप्ट हैं जिसमें पता चल रहा है कैसे क्वेश्चन करते हैं, तो क्वेश्चन करके चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी, तो आपको समझ आएगा कि इस तरह से ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट है ज्वाइंट के। तो अभी थ्योरीज की हमने, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा किए नहीं हैं, सो अभी क्वेश्चंस कर रहे हैं PYQ वाले ही, फिर असाइनमेंट में आएगा। हो गया क्या इसका?
রবিন
हाँ ये बताओ, ये जरा ट्राई करो, ये हमने किया था मीन वाला, ये थ्योरम लिखाया था मैंने इसका शायद,
एक्सपोनेंशियल ही करेगा।
हाँ इसका थ्योरम मैंने लिखाया था, एक बार चेक करो। सो मैं वेरीफाई कर दूंगा ऐसे। सो नहीं लिखा है तो अभी बता देता हूँ। देखो हालांकि ऑर्डर STATISTICS का है लेकिन IID नहीं है।
0.1 का होगा मैंने मीन।
हाँ हाँ, सो यहाँ पे क्या होता है कि जब तुम अगर ब्रेक, तुम्हें कुछ समझ ना आया ना, तो सिंपली क्या करो, तुम y का CDF से स्टार्ट करो, है ना। सो 1 माइनस करना पड़ेगा मुझे लग रहा है, ताकि मिनिमम का वो हो जाए, है ना, फॉर्मूला लग सके। वो जो थ्योरम है, देखो ध्यान से आप लोग, 4 रैंडम वेरिएबल है और इंडिपेंडेंट है, x1 x, तो इसके थ्रू ही आपको कॉन्सेप्ट समझ आया करना क्या है। इंडिपेंडेंट है, मीन दे रखा है सबका, अब y minimum है तो IID नहीं है क्योंकि सबका अलग अलग मीन है, तो आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। तो इसका exponential distribution with mean what, तो देखो उसके लिए मैं काम कर रहा हूँ। So less than equal to y, अब मिनिमम 4 का लेस देन y है तो कुछ बोल सकते हैं क्या, मिनिमम है, है ना। सो मिनिमम वाले कुछ नहीं बोल सकते हैं ना, मान लो छोटा जो भी होगा x1 मान लो छोटा x2 से, और ये लेस देन y, तो बाकी का कुछ नहीं कह सकते। तो मुझे उसके लिए वो करना पड़ेगा 1 minus probability minimum of x1 x2 x3 x4, ये है मोर देन y। अब यहां से आप ब्रेक कर पाओगे, तो यहां से आ जाएगा 1 minus probability x1 more than y independent है ना, तो x2 more than y, x3 more than y, x4 more than y, और मोर देन y का पता ही है तुम्हें क्या होगा। सो 1 माइनस उसका मीन 1 है तो ये हो जाएगा e की पावर माइनस y, उसका मीन 1/2 है तो ये होगा e की पावर माइनस 2y, ये होगा e की पावर माइनस 3y, e की पावर माइनस 4y। ध्यान से देखो, सो टोटल कितना आ गया, 1 माइनस क्या आया e की पावर, बोलो भाई 10 हो गया, तो माइनस 10y।
-10 y।
तो ये आपका आया CDF of y, ठीक। तो PDF यहां से निकाल लोगे इजीली, y का डिफरेंशिएट कर लो, सो 10 e की पावर माइनस 10y, ठीक।
सर वो 1 माइनस एफ वाई से भी कर सकते हैं।
यस यस, हाँ जैसे भी कर लो आप। तो यहां से सीधा बताओ मुझे इसका मीन कितना है, what is the mean of y,
Sir 1/10।
1/10।
Sir ये वैसे नहीं कर सकते थे सीधा सीधा जो मिनिमम का रूल होता है एक्सपोनेंशियल में कि lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3 plus lambda 4 10 आ गया तो 1/10।
सीधा सीधा भी तो उसी को तो मैंने प्रूफ किया यहाँ पे, हाँ वही चीज मैंने प्रूव कर दिया यहाँ पे, वो चीज है वही तुम यहाँ कर लो तो lambda 1 lambda 2 lambda 3 lambda 4, mean है 1 by lambda 1, 1 by lambda 2, 1 by lambda 3, तो डिस्ट्रीब्यूशन में उस तरह होगा, तो सम हो जाएगा lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3, तो 1 अपॉन सम ऑफ लैम्डा आ जाएगा।
हाँ yes sir.
तो ये जो थ्योरम था वो डायरेक्टली अप्लाई करो तो भी हो जाएगा, जो लिखाया था हमने, या अभी आगे दोबारा आएगा एक बार ऑर्डर स्टैट्स में, तो ये दोबारा आएगा।
सर ऑर्डर स्टेट्स में आता है ना ये?
सो इस तरीके से है, सो सिंपली हो जाएगा, ये मैंने प्रूव कर ही दिया। तो अगर नहीं पता आपको ऑर्डर स्टैट्स तो भी इस लॉजिक से कर सकते हैं आप, है ना। तो बस ये ध्यान रखना होता है कि मिनिमम को ब्रेक कैसे करना है, तो यहाँ मिनिमम को मोर देन है तो आप ब्रेक कर सकते हैं, ईच इंडिविजुअली मोर देन है, इंडिपेंडेंट था तो अलग कर दिया। तो ये सब टेक्निक यही सीखना है एंट्रेंस में ना, तो आपको देखना होता है कहीं प्रॉब्लम ना हो किसी कॉन्सेप्ट में, तो यही सीखना है क्वेश्चन के थ्रू आपको समझ आएगा कि यहाँ क्या रिक्वायरमेंट है और क्या आपको उतना आता है, ये देखना है। ये क्या आएगा बताओ, ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है इंडिपेंडेंट पे ही है, ये ट्राई करो क्या होगा। सो
3/8।
बाकी लोग देखो भाई, तो कह रहा है x be a number of heads in 4 tosses of fair coin by person 1 and y be the number of heads in 4 toss by person 2। अच्छा, दोनों अलग अलग थ्रो कर रहा है, तो assume that all tosses are independent, तो क्या प्रोबेबिलिटी है x बराबर y होने की?
2 पे ही आएगा प्रोबेबिलिटी।
So x be the number of heads in 4 tosses of a fair coin by person 1, तुम्हारा आंसर क्या आ रहा है? 1 बाई
3/8।
नहीं, तो ये correct up to 3 decimal place बोलता ही नहीं। चेक कर लेते हैं शायद, हाँ तो ऐसे 3 दशमलव तक आ जाएगा ना, ठीक है। तो अभी देख लेते हैं एक बारी। हाँ तो x बराबर y का क्या मतलब हुआ यहाँ पे?
वो तभी पॉसिबल है जब दो हेड दो हेड आ जाए।
X with the number of heads in the 4 tosses of fair coin by person 1, y number of heads है 4 toss of fair coin by person 2। तो क्या एक बार ही फेंका थोड़ी गया है, कितनी बार फेंका गया है ये,
सर उसके 4 केसेस हो जाएंगे फिर।
है ना, ऐसा हो जाएगा ना। ये देखो, ये होगा probability x is equal to t into probability y is equal to t, t from 0 to, check करो, मतलब दोनों को ऐसा हो कि पहले पर्सन ने 4 बार फेंका, उसको एक बार भी हेड नहीं आया, और सॉरी एंड, और एंड यहाँ होगा, एंड दूसरे को भी एक बार इक्वल करना है तुम्हें तो इक्वल करना है दोनों को, तो ये हो गया।
सर वही तो।
और दूसरा केस दोनों को एक एक बार मिला, दोनों को दो दो बार मिला, इस तरह से ना, इसको खोल के लिखोगे तो ये मतलब हो गया कि x बराबर 0 y बराबर 0। चेक करो, ये मतलब है। तुम जो केस तो कर रहा है, तुम ये मान रहे हो कि एक ही कॉइन है, 4 बार टॉस हुआ, एक ही बार नहीं कर रहा है ये, वो अलग 4 बार कर रहा है, ये अलग 4 बार टॉस कर रहा है, और अलग अलग बात कर रहा है।
हाँ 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 हाँ, गलत हो।
तो बोल रहा है कि दोनों पे सेम आउटकम आए, तो दोनों या तो 0 0 हेड हो, या दोनों 1 1 हो, 2 2 3 3 4 4, ये पूछ रहा है आपसे। तो ये निकालो, ये हो जाएगा। अब इसको ऊपर ट्राई करो अलग अलग, और ईच का डिस्ट्रीब्यूशन जो है, x जो है बाइनोमियल कितना है, 4, हाफ है, y भी बाइनोमियल 4, हाफ है।
हाँ।
तो वो रूल भी याद हो जाएगा ना, nc0 square, nc1 square, nc2 square, 2ncn, वो यूज कर सकते हो। चेक करो, है ना। क्वेश्चन देख के समझ आता क्या लगाना है, तो इसलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस जरूरी है, सिर्फ थ्योरी जाना जरूरी नहीं है।
सर इसमें डिस्क्रीट यूनिफॉर्म नहीं बोल सकते दोनों को, एक्स और वाई को?
না না, আমি আমাদের স্কুলটাতে কাজ
नहीं, तुम सोचो, इसने कहा है तुमने कॉइन को 4 बार टॉस किया, क्या है number of success in n trials, क्या बोलेंगे?
তো সেটাকে এই রেজাল্ট এই
सर फिर तो बाइनोमियल हो जाएगा।
हाँ, सक्सेस तुम्हारा हेड है। सो उसने 4, n is the trial, तो n 4 है यहाँ पे। सो 4 बार टॉस किया एक कॉइन को, तो number of trial is 4, x है number of success in 4 trials, so it's a binomial. हाँ ये चीज
এটা হচ্ছে, হ্যাঁ ওই আর কি। মানে এটা হচ্ছে এটার সাথে ওই একই হয়ে যায়। হুম, ঠিক আছে, মানে ওর অতটা ও স্কুল রেজাল্ট ওর জানা ছিল বলে ও এটা করতে পেরেছে। তো তার মানে নলেজ গেইন করতে হবে মানে, কিন্তু কোনটায় কোন পেপারগুলো কিভাবে হবে সেটা তো জানা এইটুকু নলেজটাই কখনো কোনো কাজে
बताओ भाई, कैलकुलेट करके आंसर बताओ। इसमें तुम ऐसे कैलकुलेट काफी टाइम लग जाएगा, वो तुम वो भी कर सकते हो।
তো বললে না যে অঙ্ক দিকে দিকে
और 2 NCN लगा के ना।
हाँ हाँ, उससे शायद आसानी से हो जाएगा। उसको ओपन करो, देखो NC0 square NC1 square 4C4 square तक, 4C0 square से 4C4 square तक, तो 2NCN होता है ना, हाँ 8C4 हो जाएगा कुछ।
তখন স্যার ওই যতটা স্যার করতে পারলে তো সেটা স্যারই করতো, ওকে দিয়ে স্যার করাতো না। মানে এবার কারণ আমি সাজেস্ট করলে স্যার হয়তো আমাকে দিয়ে করাতো, স্যার এবার সাজেস্ট করলে আগে দেখে সেই জন্য করতে পারতো, কিন্তু যেগুলো করেছে স্যার বুঝে গেছে ভুলটা, মানে স্যারেরও জানা ছিল যে এতদিন হয়তো ও করেছে বলে না করবে। হ্যাঁ, মানে ও করেছিল, প্রুফটা দেখেছে যে এইখানে এই কন্ডিশন কাজে লাগানো যেতে পারে, এইভাবে লাগিয়ে দিয়ে ওকে একটা নতুন প্রুফ দেয়। এই এইভাবে আমি বললাম যে এইগুলো প্রিপেয়ার করে
सर 69/256 आ रहा है।
আগে ম্যাথটা নিয়ে
थोड़ा भाई है, थोड़े कैलकुलेशन बड़े से
একদম অন্যরকম।
चेक करो
ओके, नहीं डेसिमल बताओ, डेसिमल में 3 डेसिमल प्लेस तक।
सर, कन्वर्ट करना पड़ेगा।
सर इसका आंसर 0.125 आ रहा है क्या? एक बार आंसर की देख लो।
अच्छा 1/8 तुम्हारा इसका मतलब आ रहा है,
Yes sir, yes sir.
नहीं 1/8 तो शायद नहीं आएगा, चेक करो एक बार।
सर 0.274 ऐसा 34 ऐसा आ रहा है।
सर 0.269 आ रहा है मेरा, उसने बोला 0.27
हाँ 3 डेसिमल प्लेस तक 0.269, 0 पॉइंट और क्या बता रहा भाई
0.27।
274।
27, इतना गैप तो नहीं आएगा, हो भी सकता है ऐसे, वो काफी सफिशिएंट गैप देते हैं एग्जाम में।
सर इसमें तो मतलब क्या ही गैप है, अगर वैसे लिखेंगे तो 270 पे ही आ जाएगा वो ऑलमोस्ट।
हाँ तो वो रेंज कुछ ऐसा दे रखा होगा कि 0 पॉइंट जैसे 65 से 75 तक मान लो, मतलब 265 से 275 तक।
তুমি চিনি অ্যাড করবে, কেউ বলছে না চিনি আমি এক চামচ দিয়ে আমাকে চামচ
अच्छा हाँ सर सही है, मतलब थोड़ा सा आगे जाएगा, मेरा एक केस छूट गया, मतलब एक ऐड और होगा।
তুমি হয়তো দোষ দিচ্ছ,
ओके।
सर जीरो पे भी निकालेंगे ना?
ও দোষ আমি হাফ কাপ দিয়ে বাকিটা আমি মাথাটা সেটা বল হয়ে পুরো গল্পটা এখন এই রকম।
हाँ जीरो हेड पे तो एक और केस आ गया।
चैट में क्या बता रही है कितना, 0.273। अच्छा ओके,
ধরো পাঁঠা মাংস আছে, তো সেটার বদলে গাছ পাঠা যেটা হয়ে গেল, এটা হচ্ছে গাছ পাঠা।
हाँ, मतलब वही 0.2734379।
हाँ वही बात है।
এখন এটাই ও সেটাই, ও হয়তো পাঁঠা যে সমস্ত মানুষগুলো গাছ পাঠার কাছে যায়। এইটা হচ্ছে ব্যাপার।
चलो तो
কারণ লোক তো প্রত্যেক বছর একটা করে
मैं सॉल्व करूं या आगे बढ़ूं? देखो सॉल्व कर देता हूं। सो यहाँ पे तुम्हारे पास आ जाएगा समेशन t बराबर 0 to 4, ये 4ct, हाँ
sir
এমনি করলে ওদের
हाफ की पावर 4।
एक बार लास्ट स्लाइड दिखा दोगे बस?
रुक जाओ रुक जाओ,
बस एक बार आप उधर स्विच कर दो, फिर कर देना क्वेश्चन।
এবার
मतलब क्या क्या कह रहे हो समझ नहीं आया।
সাথে অন্য গান কত লোক বার
मेरा पिछला क्वेश्चन छूट गया था, वो जो मिनिमम वाला आप लिख रहे थे, मैं बस फोटो ले लूंगा, आप ये वाला कर देना।
अच्छा अच्छा ये नहीं कोई बात नहीं, तुम नोट ये वाला।
मैं नोट कर लूंगा। हाँ thank you sir.
Cinema, গান
हाँ हाँ सर आप कर लो।
तो देखो तो यहाँ पे क्या है, ये हो गया 4ct। तो यहाँ पे सिंपली क्या हो जाएगा, तुम उतना कैलकुलेशन करो बहुत टाइम लगेगा, तो सिंपली इसको क्या करो, ये तो t पे समेशन है तो बिना t वाला बाहर कर लो, तो 1/2 की पावर 8 बाहर। अब ये क्या हो गया 4ct का square summation t from 0 to 4। So वही 4c0 square, 4c1 square, 4c2 square, 4c3 square, 4c4 whole square. So nc0 है ना, nc0 से लेके ncn तक का सम लीनियर में होता है 2 की power n। nc0 whole square, nc1 whole square, nc2 whole square and so on, ncn whole square होता है 2ncn ना।
কাজে লাগে।
तो एक तो 1/2 की पावर 8 आ गई 2ncn, तो यहाँ पे 4 है तुम्हारा, तो 8c4, ठीक है भाई। अब ये देख ये कितना आया 0 पॉइंट,
हाँ, सही है। 8770 है।
ये आएगा
हाँ, 0.27 टोटल आएगा।
हाँ अप्रॉक्स, ठीक है। देख लो भाई, तो यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज हुआ। तो ये क्वेश्चंस है ना, तो क्वेश्चंस के थ्रू आपको समझ आया कैसे कैलकुलेशन भी इजी कैसे होगा। ओके थोड़े आगे देखते हैं। तो अभी हम इंडिपेंडेंट वाले क्वेश्चंस ट्राई कर रहे हैं जहां इंडिपेंडेंट वर्ड यूज किया है और जिसमें कोवेरिएंस वेरिएंस आगे क्लास में करेंगे। अभी हम अभी जस्ट आज हमने ज्वाइंट सीडीएफ देखा है, सॉरी Conditional CDF और इंडिपेंडेंट के डेफिनेशन देखा है। इंडिपेंडेंट बेस्ड कुछ क्वेश्चंस ट्राई कर रहे हैं कैसे सॉल्व होगा।
কত চাকরি।
सो अगर नेक्स्ट तुम देखो
এখন বেশি
तो ये हो गया, नेक्स्ट हो गया, ये क्या है, इसमें क्या है, ये तो हमने किया था कि नहीं, देखो ये भी हो जाएगा मुझे लग रहा है।
এখন নলেজ হ্যাঁ।
54 जो है, 54 क्या कैसे होगा बताओ, ज्योमेट्रिक मेट्रिक दिख रहा है तो क्या होता है, ज्योमेट्री का कंडीशनल कितना आता है?
यूनिफॉर्म होता है।
हाँ सर यूनिक।
तो भैया क्या हो गया इसको, चलो चलो ट्राई करो इसको जब तक देखो। सो ये कहना चाह रहा है कि x1 x2 क्या है, इंडिपेंडेंट ज्योमेट्रिक है विथ PMF है, PQ की पावर k minus 1, k 1 से स्टार्ट है, तो 1 से स्टार्ट है इसका मतलब है कि number of trial required to get the first success, है ना। तो then the value of x1 बराबर 2 given x1 plus x2 is equal to 4। हाँ तो हमने देखा था ज्योमेट्रिक है तो डिपेंड करता था कौन सा वाला PMF ले रहे हैं ना, तो वो सपोर्ट पे डिपेंड करता है।
इस केस में n minus 1 by n minus 1 होगा ना।
देखो x1 plus x2 कितना है तुम्हारा, 4 है ना, तो x1 की वैल्यू क्या क्या हो सकती है सोचो तुम, x1 plus x2 अगर 4 है तो x1 की पॉसिबल सपोर्ट क्या है,
सर एक तो ये बीच में रुक गया सर, सपोर्ट शुरू कहाँ से हो रहा है?
1 से 1 से 1 से 1 से,
0 से 1 1 सर 1 3 2 2 3 1।
मतलब x1 4 तो हो नहीं सकता, राइट, क्योंकि x1 4 होगा तो x2 0 हो जाएगी, 0 हो नहीं सकती, x1 x2 दोनों ज्योमेट्रिक है।
हाँ यस सर।
ट्रायल्स। हाँ,
क्या ये कौन सा पिछले वाला स्लाइड आ गया ना यार, बहुत धोखा दे रहा है ये।
सर ये तो पिछली क्लास की आ गई।
हाँ तो वो सारा लॉस हो गया। <laughs> ये पता नहीं क्या है इसका सिस्टम, इसलिए तो दोबारा से अब ये करना पड़ेगा हमें।
सर, x1 और x2 की पॉसिबल वैल्यू सिर्फ 0 और 1 ही होगी ना?
x1 x2 possible value, रुको रुको, नहीं नहीं वो हम नहीं, हम पूछ रहे हैं अभी, आप सही सोच रहे हो।
नॉर्मली ज्योमेट्रिक है।
जैसे क्वेश्चन मेरा ये है कि क्वेश्चन ये हमने थ्योरम क्लास में किया था, तो मैं रिपीट करता हूँ, थ्योरम वहां ये था, देखिए यहाँ पे x1 plus x2 बराबर 4 है, तो मैं बस ये पूछना चाह रहा हूँ, इतना ही अभी ध्यान दो, तो इसमें x1 की पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या हो सकती है, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ। आपका सपोर्ट 1 से स्टार्ट है, ठीक है ना, दोनों x1 x2 दोनों का सपोर्ट 1 से स्टार्ट है, तो x1 की पॉसिबल वैल्यूज क्या हो सकती है, अरे भैया सम 4 कब होगा, या तो 1 या 2 या 3। तो बस यही बोलना चाह रहा हूँ कि 4 नहीं हो सकता x1 की वैल्यू, क्योंकि x2 की वैल्यू 1 होगी। अगर x1 4 हो जाएगा तो x2 0 हो जाएगी। यहाँ x1 x2 दोनों का ये PMF है, तो दोनों का सपोर्ट 1 से स्टार्ट हो रहा है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। तो मेरा कहने का मतलब ये हो गया कि x1 given x1 plus x2 is equal to 4 का डिस्ट्रीब्यूशन डिस्क्रीट यूनिफॉर्म होगा ऑन सेट 1 2 3। तो अब आपसे यहाँ पूछा गया है x1 बराबर क्या पूछा है, 2 given x1 plus x2 is equal to 4। तो क्या आंसर लगता है आपका होगा? अरे बताओ भाई, ये तीन सेट पे डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है, तीन पॉइंट पे यूनिफॉर्म डिस्क्रीट है, तो एक पॉइंट पे कितना मास आएगा?
1/3।
1/3। क्या प्रॉब्लम है?
1/3।
यही ना, ये रेंज है x1 का यहाँ पे, क्योंकि तुम्हें गिवन x1 is to 4 है, तो x1 can take value 1, 2 और 3। तो थ्योरम कहता है कि इस केस में ये जो कंडीशनल है यूनिफॉर्म होगा 1 2 3 पे, डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है, तो एक किसी भी पॉइंट पे, तो यहाँ ये चाहे 2 देता तब भी आंसर वही होता, 1 दे दे तब भी आंसर वही रहेगा, 3 दे दे तब भी आंसर वही रहेगा, तो इन तीनों पॉइंट पे इक्वल मास रहेगी, है ना, तो आंसर फिर भी 1/3 ही रहेगी।
3 ले रहा है।
तो इस क्वेश्चन का आंसर 1/3 है। प्रॉब्लम क्या है, अगर मान लीजिए 0 से स्टार्ट हो रहा होता, अगर ये सपोर्ट 0 से स्टार्ट होता, उस केस में मेरा x1 0 ले सकता है, 1 ले सकता है, 2, 3 और 4 भी ले सकता है।
तो 1/5 आ जाएगा ना।
हाँ, तो वहां 1/5 आता फिर।
हाँ यस सर।
तो एग्जाम में क्या है, अगर यहाँ तो ऑप्शन नहीं है तो आपको ध्यान रखना कब कब है ना, वहां एक रोहतगी में थ्योरम देखो 1/t - 1, एक 1/t + 1 है, तो आपको देखना है कब t + 1 कब t - 1। तो t क्या है, x1 plus x2 की वैल्यू। तो यहाँ क्या हुआ है, t - 1, 1 upon t - 1 लिखा है। अगर ये ज्योमेट्रिक दूसरा वाला, ज्योमेट्रिक के दो PMF है, एक interpretation number of trial count कर रहे थे जो ये वाला है, एक नंबर ऑफ फेलियर काउंट करते हैं तो दूसरा वाला आता है जहाँ 0 से स्टार्ट होता है। तो अगर वो PMF होता है ज्योमेट्रिक का मेरा, तो हमारा आंसर इसका 1/5 आता। ये कहने का मतलब है। तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कब 1/t + 1 या कब 1/t - 1। T क्या है, x1 plus x2 की गिवन वैल्यू। किसी को डाउट है तो पूछिए क्वेश्चन आप, ठीक है। तो इस तरह से था कि वहां से था x1 given x1 plus x2 बराबर t is uniform on the set 1 2 3, यहां अप टू t - 1 होगा। और अगर दूसरा वाला PMF होगा तो उस केस में x1 x2 xn जो होगा बराबर t, sorry x1 plus x2 है बस। सो ये अगर दूसरा वाला होगा x1 plus x2 बराबर t, सो उस केस में आपका जो आंसर आएगा यूनिफॉर्म होगा 0 से 0 1 2 अप टू t तक। तो यहाँ t plus 1 point है, है ना। तो यहाँ PMF each point पे मास 1/t - 1 है, यहाँ ईच पॉइंट पे मास 1/t plus 1 है। ये कहने का मतलब है।
ठीक है जी, देख लीजिए, किसी को क्वेरी है तो बताइए। तो ये जस्ट थ्योरम बेस्ड क्वेश्चन है एक्चुअली ये वाला। चलो सो नेक्स्ट है, चलिए ट्राई कीजिए। तो ये सब क्वेश्चन ज्वाइंट डिस्ट्रीब्यूशन के सिंपल डेफिनेशन बेस्ड हैं या फॉर्मूला बेस्ड थ्योरम बेस्ड हैं। ये हो जाएगा, ट्राई कीजिए, हो जाएगा।
सर 4/7 आ रहा है इसका।
ओके हाँ जी। सो यहाँ पे क्या बोला इसने कि टू इंडिपेंडेंट एक्सपोनेंशियल है विथ e x square 1/2 है और e y square 2/9 है। तो क्या होता है उसमें ई एक्स अगर लैम्डा 1 है, सो वेरिएंस x भी तो लैम्डा 1 ही होता है ना, So sorry lambda 1 square square है ना, हाँ।
4 होता है।
सो Lambda 1 square हो गया, तो यहाँ से ई एक्स पॉइजन में सेम रहता है, हाँ एक्सपोनेंशियल में ऐसा रहेगा, पॉइसन में सेम रहता है।
Sir square.
सो यहाँ पे ई ऑफ एक्स स्क्वायर यहाँ से निकालेंगे तो variance plus mean square, so lambda 1 plus lambda 1 square, तो ये हो गया 2 लैम्डा 1 स्क्वायर, और जो कि देर
Sir 1 upon lambda 1 1 upon lambda square
okay
exponential का।
नहीं अभी मैं इससे स्टार्ट किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने मान लिया इससे कोई दिक्कत नहीं है। सो मैं मीन क्या लिया, उससे भी कर सकते, कैसे भी सॉल्व कर लो। तो यहाँ से आपके पास लैम्डा 1 की वैल्यू आ गई कितना, ये 1/2 है ना, तो 1/2 है, तो यहाँ से लैम्डा 1 आ जाएगा, 1/2 ही आ जाएगा। ऐसे ही यहाँ से सॉल्व करोगे सो ये हो जाएगा,
सर वो 1/3 आ जाएगा हिसाब से।
हाँ हाँ यस। सो आपका वेरिएंस ऑफ y यहाँ से लैम्डा 2 स्क्वायर है, इन दोनों को यूज करो। सो यहाँ से जो कंडीशन गिवन है उसके हिसाब से लैम्डा 2 1/3 आ गई। तो मैंने लैम्डा 1 1/2, लैम्डा 2 1/3, मतलब मीन आ गया 2 और है ना उस तरह से कुछ क्या लिया मैंने, अच्छा मीन तो मैंने वो लिया है लैम्डा 1, तो इस तरीके से आ गई। अब आपसे पूछा गया है प्रोबेबिलिटी x less than ये, तो वो डबल इंटीग्रेशन, दोनों का पीडीएफ लिख लो, तो इंडिपेंडेंट है तो उसका पीडीएफ हो जाएगा, मीन है ना वो, सो 2e की पावर माइनस कितना 2x और 3 की power minus 3y dx dy, graph बना लो।
2x e की power minus 3y।
तो या तो x का अगर लिख रहा हूं मैं तो 0 से 2y और y 0 से इंफिनिटी, चेक कर लीजिए। ठीक है जी। तो पहला काम तो ये था कि पैरामीटर डिसाइड करना, पहला काम है पैरामीटर डिसाइड करो। उसके बाद अब ये वही कॉन्सेप्ट है, double integration joint PDF.
Sir 4/7 आ रहा है।
Okay सबका यही आ रहा है ना, देख लो 4/7 आ रहा है आप लोग सबका,
यस।
ठीक है। चलो तो अभी हमने कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, ये सब क्वेश्चन सिंपली ज्वाइंट डिस्ट्रीब्यूशन में बेस्ड थे। अगले क्लास में इंडिपेंडेंट रैंडम वेरिएबल कंटिन्यू होगा अभी, और कंडीशनल एक्सपेक्टेशन अभी आएगा, अभी उसको डिस्कस करना है। सो
सर मैंने ये फॉर्मूले से निकाल दिया जो आपने ऐसे निकाला ना, मतलब एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर को लिख दिया, जनरल एक पीडीएफ मान के lambda into minus lambda x into x square, फिर गामा लगा के लैम्डा आ गया।
okay,
2 और 3 आ रहा था बेसिकली, सही आया।
वो डिपेंड करता तुम कैसे पीडीएफ लेते हो उसके हिसाब से। हाँ तो ये मैंने मीन लिया हुआ है ना, मैंने मीन यहाँ पे ये लिया हुआ है, सो है ना, मैंने मीन इस तरह से, बात बराबर है, कैसे भी कर लो तो आंसर यही आएगा। ठीक है चलो तो नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं आगे।
सर वो आंसर 4।